हेलो फ्रेंड्स यूके निटिंग में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर बहुती आसान पैटन सेयर करने जारी हूँ इस बैटन को आप अल प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं बनके बहुती सुन्दर हमारा ये बैटन आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये बैटन बनना इस्टार्ड होता है दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजे न्यू वीडियोज की नोट्पिकेशन के लिए बेला इकन दबाना न भूलें वीडियो आपको कैंसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें अब देखे फ्रंट साइड से बैटन की फस्ट्रों में देखे पहला फंदा उता लेंगे और फ्रंट साइड से हमने फस्ट्रों को सीधा बुनते हुए कंप्लेट करना है यह देखे फ्रंट साइड से हमारी फस्ट्रों कम्प्लेट हो गई अब देखे बैग साइड से से किंड रो में देखे पहला फंदा उतार लेंगे और बैक साइड से हमने से किंड रों को उल्टा बुनते हुए कंप्लेट करना है देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लेट हो गई अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए नेस्ट हमने तीन फंदों में पैटन डालना है तो देखिए तीसरे नमबर का फंदा हम पहले बुनें तो ऐसे सीधी साइट से सलाई डालेंगे और देखिए जो तीसरे नमबर का फंद है इसको हमने पहले बुनना है फिर आगे के फंदे एक-एक करके सीधे बुनेंगे यह देखिए यह तीन फंदों में हमारा पैटर्न आ गया नेश्ट हम तीन फंदों में सेम प्रोसिस रिपीट करेंगे तो देखिए तीसरा फंदा हमने पहले बुनना है यह देखिए फिर आगे के फंदे एक-एक करके सीधा बुन लेंगे फिर देखिए नेश्ट हम सेम प्रोसिस रिपीट करेंगे यह तीसरा फंदा पहले बुनेंगे फिर आगे के फंदे एक-एक करके सीधा बुन लेंगे यह देखे, फिर next same process repeat करेंगे, तीसरा फंदा हमने पहले बुनना है, फिर आगे के फंदे एक-एक करके सीधे बुनेंगे, तो देखे यह तीन फंदों में हमारा pattern आ रहा है, यह देखे 3K multiple में हमारा यह pattern बन रहा है, अब देखे next हमने same process repeat करना है, यह देखे, यह तीसरे नम अबर का फंदा ऐसे उठाएंगे सलाई में इसको पहले बुनेंगे फिर आगे के फंदे एक-एक करके सीधा बुन लेंगे लास्ट का फंदा सीधा तो देखे फ्रंट साइट से हमारी पैटर्ण की थर्ड रो कंप्लेट हो गई अब देखे बैक साइट से फोर्ट रो अब फ पूरे पैटर्ण में हमने बैक साइड से यही प्रोसिस रिपीट करना है अब देखे बैक साइड से हमारी प्रोर्ट रो complete हो गई अब देखिए front side से 5th row अब 5th row में हमारा pattern repeat होगा 5th row को हमने 1st row की तरह बुनते हुए complete करना है और back side से जो हमारी 6 row आएगी उसको हमने 2nd row की तरह बुनते हुए complete करना है अब हमने अपने pattern को इसी तरह repeat करते जाना है और बनके देखे हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा ये देखे बहुती सुन्दर बहुती आसान pattern है आप इसे all project में apply कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें, share करें, comment करें और आप हमारे चैनल में नहीं हों तो please subscribe करना न भ